नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने परिवारदाइस पीड इस्टडी में और आसा करता हूँ कि आप सबस्वस्त होंगे सुरचित होंगे आज हम लोग आज से एक नया सेसन श्टार्ट कर रहे हैं मॉक टेस्ट का जी हाँ दोस्तों जीतना प्रेक्टिस करेंगे आप रिजनी एक ऐसा सब्जेक्ट है कि आप जीतना प्रेक्टिस करेंगे उतनी ज्यादा आपकी स्पीड मेंटेन हो जाएगी दोस्तों और जैसा कि आप जानते होंगे दोस्तों कि हम लोगों को 30 मिनट का समय मिलता है और 30 मिनट में दोस्तों 30 कुश्चन करना रहता है जिसमें आपको GS के भी कुश्चन कुश रहते हैं जर्नल इवायरनेस के तो ये मान के चलिए दोस्तों कि आपको आपको दोस्तों 20 मिनट में 30 क कर लेना है अगर आप अपनी स्पीड इतनी मेंटेन कर लेते हैं तब जान लीजी कि आपको प्रॉफिट इसका मिल जाएगा और एयर फोर्स इस्पेशली वाई ग्रूप के लिए दोस्तों जैसे कि आप देखे होंगे वाई ग्रूप की इस बार की जो मेरिट थी वो 30 के अप पास थी तो अर्थार दोस्तों ये रिजनिंग ही एक ऐसा सिसन है जो जिससे आप अपना जो स्कोर है वो बूश्ट कर सकते हैं दोस्तों इसलिए अगर आप दोस्तों अभी तक नहीं सुरू किये हैं तो आज से पढ़ना सुरू कर दीजिए और हमारे साथ लग जाएए चल समय दोस्तों आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा या एक चीजा रखिएगा जो आपका वर्ड बेस रहेगा उस पर आप पहले मत फसिएगा अब जैसा कि आप देख रहे हैं पहला कुशन लिखा हुआ है कि यदि उप्रोक्त ब्यवस्था के सभी अंकों को हटा दिया जाए तो निमलिखित में से कौन सी दी गई ब्यवस्था के बाएं सीरे से बीस्वें पदल के बाएं से तीस्वा सात्वा होगा जी हां दोस्तों अब आपको यह सारा दिया गया है अब इसमें लिखने के कुछ भी जरूरत नहीं है दोस्तों आप सीधा कंप्यूटर पर ही ऐसे कर लिसे कर के आप उसका आउर सर्ड़ बता देंगे कैसे बताएंगए आइए हम चबते हैं कह रहा है कि सभी अंकों को हटा दिया जाएं तो निमलिखित में से दी गई ब्युधा के बाएं सीरे से बीस्वें के बाएं सात्वा याद रखेंगा जब भी आपको बाया जब भी आपको दाया दाया दिया रहे तो घट जाता है। आप कहला है बाएं सीरे से 20 में पद के 22 और 20 और साथ दोनों बाया है तो इसलिए घटा देंगे दोस्तों तो 20 में से 7 घटाएंगे 14 इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि 20 से 14 हमको देखना है और जिसमें गिंती हमको count है नहीं करनी है चलिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नाओ, दस, ग्या, एग, नहीं होगा ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, ठिक, तो चौदावा कौन सा हो जाएगा दोस्तों, यल हो जाएगा, अर्थाज जो हमारा option हो जाएगा, option क्या हो जाएगा, यल, याद रखिएगा दोस्तों, हम इसको लिखेंगे नहीं, कुछ करेंगे नहीं, सीधा आप कंप्यूटर में गिनिये, और गिन्ती को छोड़ते जाएगे, जो आपकी गिन्ती है, उसको छोड़ते जाएगे, और जो आपकी अच्छा रहें, उसको गिन्ते जाएगे, आपको answer मिल जाएगा, जैसे कह रहा है कि निम लिखित पदों में से कौन सा पद, बाएं सीरे से, ग्यारवे पद क सात्वा जाना है, तो देखिए दोस्तों, बाएं से ग्यारवे पगर जाएंगे, तो बाएं से ग्यारवे पर हमको क्या मिलेगा, देखिए, तो अब इसमें कुछ भी कहने रहा कि इसको आप छोड़ दीजिए, या इसको आप ले लीजिए, ये नहीं कहना है, बाएं से ग् और छे 7 यह सात्या हो गया अब इसके भी बीच में कौनसा पध्र हो गा तो याद रख़िए दोस्तों देखिए चाष तीन साथ डूह नव एक तस दस इथर हो गया फिर धर दिखिए दू दू छार दो छे दू आठ दस इधर हो बचा क्या दोस्तों यही एपास टॉफी बचा हमारा अर्थात इसका आइंसर क्या हो जाएगा option number 4 आपका सही हो जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताए लिखना नहीं है डारेक्ट आप computer पे ही ऐसे करके अपना speed maintain किये रहेंगे और जहां आप दोस्तों 10 मंदरा संख्या है दो से अधिक बारा आएंगी जी हां दोस्तों क्या कहरा सम संख्या में दो जोड़ना है और बिसम संख्या में एक घटाना है तो संख्या आपके पास कितनी है देखिए दो है ठीक फिर और देखिए चार है फिर दो है फिर छे है फिर चार है फिर छे है फिर चार है यही तना है समघ्दोश्तों और थिस्थ फार है उपड़ेतं है इस पांच है उस काहन नव के बाद पर 3 के बाद पर 5 है तो सम्संख्या में दो जोड़ देंगे दोस्तों चार हो जाएगा ठीक फिर देखिए दो है दो में दो जोड़ देंगे दोस्तों चार हो जाएगा फिर और कहीं दो है नहीं है दोस्तों चार देखिए तो सम कहो गया और विसम संख्या में से एक घटा देना है तो पांच में से एक घटाएंगे दोस्तों चार हो जाएगा तीन में से एक घटाएंगे दोस्तों दो हो जाएगा पांच में से एक घटाएंगे चार हो जाएगा नौ में से घटाएंगे आठ हो जाएगा साथ में से खटाएंगे 6 हो जाएगा अप चलिए दिखे क्या कहह रहा है कितिनी संख्याएं दो से अधिक बार आईएंगी जी हाँ दोस्तों तो देखे चार आपके पास कितनी बार है एक दो तीन चार तीन बार है फिर आठ एक dallो इलाए इसी है कि जो कितनी बार आ रही दो से अधिक बार आ रही तो option C हमारा सही हो जाएगा तो कहीं कोई दिक्कत नहीं दोस्तों आप सीधक स्क्रीन पर ही ऐसे स्क्रॉल करके कर सकते हैं जैसा दिया गया दिया बियोस्ता में से ऐसे कितने अच्छर हैं जिनमें पहले प्रतेक के पहले स्वर प्रतेक के ठीक पहले प्रतीक और ठीक बाद एक स्वर है मतलब अच्छर, अच्छर के बाद स्वर और उसके पहले प्रतीक, चलिए दोस्तों, अच्छर के पहले प्रतीक और उसके पहले स्वर, तो अच्छर के पहले प्रतीक, अर्थात हमको सबसे पहले प्रतीक ढोना है, तो प्रतीक, अच्छर, फिर स्वर एक हो गया, फिर चलिए दोस्तों प्रतीक अच्छर स्वर गलत है फिर देखिए प्रतीक गलत है प्रतीक अच्छर स्वर देखिए यहां पर प्रतीक है अच्छर है स्वर है और देखिए दोस्तों फिर आगे चलिए प्रतीक प्रतीक अच्छर स्वर यह देखिए प्रतीक है लेकिन अच्छर स्वर न दो तीन और ये चार दोस्तों ठीक कितने है चार आपके पास है तिसका क्या option नहीं हो जाएगा कहीं दिक्का थो दोस्तों बताईए जैसे आगे देखिए आखरी कुशन दी गई ब्योस्ता में आएसे कितने प्रतीक है जिनके ठीक पहले एक संख्या मतलब संख्या फिर प्रतीक संख्या और प्रतीक लेकिन उसके बाद कोई संख्या नहीं है और उसके बाद संख्या नहीं है चलिए संख्या देखिए संख्या है प्रतीक है फिर संख्या नहीं है संख्या है प्रतीक है फिर संख्या नहीं है चलिए दोस्तों आगे संख्या है प्रतीक है फिर संख्या नहीं है आगे चलिए संख्या है प्रतीक है फिर संख्या है यह आपका नहीं होगा फिर चलिए संख्या है प्रतीक नहीं है फिर संख्या है प्रतीक है फिर संख्या नहीं है तो एक एक दो तीन चार पाच तो कितना हो जाएगा दोस्तों more than 3 यानि कि option number 4 हमारा सही हो जाए कहीं भी दिक्कत हो दोस्तों बताइए यह सब के answer है पीडियाप दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल दाइस्पीड इस्टेडी पर मिल जाएगी आप आगे चलिए दोस्तों अगला टाइप क्या है कह रहा है उप्रोक्त ब्यवस्ता में सभी प्रतीकों को हटा दिये जाए यह दोस्तों आपके लिए होमवर्क है ठीक पांच कुश्चन है पांच कुश्चन आप करिएगा आगे चलते हैं दूसरा आप लोग क्या करते हैं कि इस तरीका बताता हूँ आप जो है सबसे पहले देखिए दोस्तों कितना है एक दो तीन चार तो आप ऐसे चार लाइन खीज दीजिए तीन चार चार लाइन जब आप खीज देंगे तो किवल आप वही एक एक अच्छा लिख दीजिए टाइगर हंट फिर हंट डॉग फिर मैन हंट एलिफाइंट फिर टाइगर एलिफाइंट आर एलिमल फिर डॉग आर एलिमल ठीक ये दोस्तों हमने लिख लिया और कोड लिखेंगे दोस्तों क्या हो जाएगा एपी सीडी एफ ठीक एपी सीडी एफ फिर एफ जी यच आईजे फिर एपी आईजे के यल यम यन फिर सीडी के यल यम यन ठीक यह हो गया अब देखिए एक का गयफ है फिर नीचे यहां पर देखिए किसके नीचे एग गयफ है दो गये फिर लिखा है अरथात डीख हो जाएगा क्या CD तो इस तरह से दोस्तों आपको सब का मिल जाएगा आप जैसे देखिए यहाँ पर YUM के नीचे खाली है अब यहाँ खाली क्या है यह देखिए तो अर्थात YUM का हो जाएगा GE YUM का मतलब क्या है दोस्तों मैन है फिर देखिए E E के नीचे तो यहाँ पर क्या है ठीक एनीमल तो आर और एनीमल में के याल और YUM में डैस रहेगा तो यह चीज है दोस्तों अब आगे चलें दोस्तों जैसे देखिए अब इसमें उसी तरह इसमें भी सबको निकालना है ठीक फिर आगे चलिए यह सारा कुशन हम लोग देखेंगे दोस्तों अब इसमें देखिए statement वाले में क्या रहता है कि इसमें दोस्तों हमेशा अगर मूख खुला मिलेगा खुला मिलेगा या दोस्तों आपको इस तरह का बराबर कर निसान मिलेगा तब ही आपका रास्ता खुला है अगर जिधा जहां पे आपको इस तरह मिले जा लीजे वहीं आपका रास्ता बंद हो गया जैसे दोस्तों अगर हमको D से B तक जाना है तो याद रखिएगा D से B तक जाना है तो D से आप Z, Z से U नहीं जा सकते D से आप Yल, D से आप Yल तक तक गए, Yल से आप E तक गए, E के बाद फिर देखिए आपको गजाने को मिलेगा E के बाद फिर आप Yes तक गए, Yes के बाद फिर आप B तक गए लेकिन B से आप A के पास नहीं जाएंगे यानि कि D से आप B तक तो चले गए तो हमेशा आपको इस तरह का सिंबल मिल रहा था अर्थात D is greater than B होगा दोस्तों लेकिन यहाँ लिखाए D is less than B अर्थात यह आपका क्या हो गया गालत हो गया दोस्तों फिर YUM is greater than Z YUM से Z तक जाना है अर्थात यह भी गलत है पहले का दोस्तों दोनों गलत हो गया इसमें देखिए YUM से Y जाना है YUM से B गए फिर B YUM से B गए अब देखिए दोस्तों अब यहां पर हम देख रहे है Z Q Y है ना रुक जाएगे दोस्तों YS से Y जाना है YS से Y जाना है इसका मतलब यह हुआ कि आप YS से चलिए तो YS से चलेंगे दोस्तों YS से Y गए YS से YUM गए YUM से B गए उसके बात क्या इसमें से किसी का संबंद दोस्तों इसमें दिखाया गया है B के साथ नहीं दिखाया गया जब नहीं दिखाया गया दोस्तों तो यहां पर देखिए यसजो है जेट गए यस जड़ बंध है रास्ता और रास्ता बंधे ये गलत हो गया फिर यह से यम जाना है दोस्तों टेव यह सी जनतम जाने के लिए यह सी यश तक गय लेकिन यसस मेसे जाब आएगे नहीं जा जहां जहां आपको इस तरह मिलेगा वहां वहां आप जा सकते हैं लेकिन जैसे ही आपको यह मिल जाएगा वैसे ही आप वहीं से लौट आएंगे जैसे दोस्तों यहां पर यहां से पी जाना है तो यन से आप W के पास गए, W से C के पास गए, C से V के पास गए और V से P के पास गए अर्थात आप चले गए और आपको हर जगा या तो यह मिला और या तो बराबर मिला तो अर्थात यन से P चले गए आपका सही हो गया लेकिन फिर देखे वी, R से V जा रहा हूँ R से E गया, E से X गया, X से T गया, T से फिर आगे नहीं जाने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर रास्ता बंद हो गया, रथाती यह गलत हो गया, यह सही हो गया तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, इसी तरह आपको प्रैक्टिस करना है एक बार आप इसको करके देखिएगा, फिर जो बचा हुआ प्रस्न है, इसको हम कल डिसकस करेंगे दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में, नमस्कार, धन्यवाद, जयें